एसी मा जीव जो अपने ही बच्चों की मौत का कारण बनती है जब इगल के दो बच्चे आपस में लडाई करते हैं तो उनकी मा उस लडाई का तमाशा देखती रहती है और जब एक ताकतवर बच्चा दूसरे कमजोर बच्चे को मार देता है तो उसकी मा और जिन्दा बच्चा उस मरे बच्चे को खाने लगते हैं गरभाश है के समय शार्क के पेट में 20 बच्चे जन्म लेते हैं लेकिन जब उन बच्चों को कुछ खाने को नहीं मिलता और तेज भूक लगती है तो वो एक दूसरे को ही मार कर खाना शुरू कर देते हैं और आखिर में सिर्फ दो ही बच्चे बाहर आपाते हैं जब सील के बच्चे जन्म लेते हैं तो उनकी मालगातार उनको 12 दिनों तक धूद पिलाती है और फिर 12 दिन के बाद उन्हें छोड़ कर वहां से चली जाती है इसके बाद उस बच्चे को या तो कोई जानवर खा जाता है या फिर वो भूक के चलते तडब तडब कर वही मर जाता है वैसे आपके हिसाब से इन माजीवों को ऐसा करना चाहिए या नहीं कमेंट करके जरूर बताना